Hello guys welcome to my channel आज मैं आपको बताऊंगा कि सेवरेवेक कैसे क्रेट करते हैं किसी भी gameplay वीडियो में इस वीडियो देखने के बाद जेडाई या स्वी टार्क वेड़ो तो नहीं बनाऊगे मगर एक professional editor ज़रूर लगाऊगे इस टुटोरियो में आगे बढ़ने से पहले आपको दो चीजों की जरुद पड़िक पास magic universe या फिर बोले तो efto plugin second premiere pro चले स्टार्ट करते हैं with a simple glitch intro step 1 select and drag your video project panel पर जाके double click करें और अपनी clip import करें यहापे double click करें फिर अपनी clip को project panel पर import करें फिर इसके बाद in and out point select कर ले step 2 duplicate and make adjustment अब left click plus alt को hold करके एक copy बनाए original clip के उपर फिर अपने हिसाब से फिर click को cut कर ले जहां से जहां तक आपको effect की जरुरत है वागी parts को delete कर दें आप आप clip को slow slow भी कर सकते हैं या फिर उसकी duration बढ़ा सकते हैं all depend on you मगर मुझे तो अभी इसके speed low करने हैं तो मैं इसकी speed low कर रहा हूँ अब अपने हैसाब से देख सकते हैं जैसे कि आपको पसंद है fast यह slow step 3 pen tool selection and keyframe tracing opacity में जाके drop करें options को और उसमें आपको pen tool मिल जाएगा simply वहाँ पर click करके अपने selection कर सकते हैं sorry आटाइम की विजए से मैंने ज्यादा accurate selection ही करी है मगर आप tutorial के हिसाप से ठीक है I think क्योंकि यार मैं ज्यादा आलसी हूँ इसलिए sorry मगर मैं tracing आपको faster दिखाऊंगा आपको जहां यह जिस यह किसी भी object पर जहां पर आपको saver effect apply करना है तो उसको आपको frame by frame ले करना पड़ेगा here comes our easiest step step for nesting and applying the effect अपनी top clip पर red click करें और यह रा nest यहाँ पर nest पर click मारने के बाद nest sequence ok कर देना है इफेक्स में जाके acto search करें और नीचे आपको universal text के folder में एक्टो मिल जाए acto को drag and drop करें अपनी nested clip पर और यह यह लो बन किया हमारा amazing fadu effect saver effect आप अपने हसाब से इसकी values को change कर सकते हैं totally depends on you मैं दो recommend करूँगा कि आप जादा कुछ नहीं बस इसके color presets को को change करें वो जादा जादा सही रहेगा क्योंकि जादा तर लोगों को मुश्किल लगता है settings में वैसे changes करना आपको बहुत सारे एफेक मिल जाएंगे color presets में जैसे की cool warm chroma aqualite twinkle proton beam slimer फैंटम वैसे मेरा favorite phantom मुस्त लगता वैसे चली अब हमारा tutorial खतम होता है thanks for watching see you on our next video bye-bye